तो स्वागत है आपका ओलंपिक का दूसरा एपिसोड, जिसकी चर्चा होगी इन दो चेहरों के साथ, yashaswini deswal और दूसरी तरफ है manu bhaker। दूसरे तरीके से परिचय दूं तो दुनिया की रैंकिंग के हिसाब से सबसे बड़ी पिस्टल शूटर और दूसरी तरफ है रैंक टू आईएसएसएफ की रैंकिंग है ये, यानी इंटरनेशनल शूटिंग जो कंपटीशन करवाती है, जैसे क्रिकेट में हम बोलते हैं जी आईसीसी के पास होते हैं सारे के सारे रैंकिंग्स देने का सारा का सारा जो हक होता है, जो पावर होती है, जो ताकत होती है, वो उनके पास होती है आईएसएसएफ। उसके बारे में भी आपको बताएंगे और ज्यादा डिटेलिंग में। लेकिन सबसे पहले जैसा हमने आपको बताया था कि भैया इस बार जो है रियो का रिकॉर्ड तोड़ते हुए टोक्यो में जाने वाला जो हमारा शूटिंग का दल है उसमें पंद्रह पुरुष और महिलाएं मिला दें अगर तो पंद्रह संख्या बनती है। आठ पुरुष हैं, सात महिलाएं हैं और ये सबसे बड़ा दल है अब तक के इतिहास का। अगर आप बात करें सोलह जो हैं वो हॉकी के लिए क्वालिफाई कर गए हैं, पंद्रह जो हैं वो Shooters हैं, तो ये अपने आप में सबसे बड़ा दल हो जाता है। हमने पिछली बार बात की थी मेंस की, दो सबसे बड़े नाम कौन हो सकते हैं, अभिषेक वर्मा और सौरभ चौधरी का जिक्र था उसमें। अगर आपने वो एपिसोड नहीं देखा है तो जरूर जाकर देखिए और या फिर इस एपिसोड के बाद देखिएगा। लेकिन आज बात इन दो की, जैसा मैंने कहा yashaswini deswal, पिता एस एस देशवाल। अगर हम अगली तस्वीर पर आए और सिर्फ इनके बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि एस एस देशवाल जो कि एक बड़े ही दिग्गज अधिकारी, अगर आप भारतीय पैरामिलिट्री फोर्सेस की बात करें, और बहुत छोटी सी उम्र में, दस साल की उम्र में, यहीं पास में एक जगह पड़ती है जहां पर मैं हूं, यहां से बहुत ज्यादा दूर नहीं है, बादशाहपुर नाम की एक जगह पड़ती है, तब गुड़गांव हुआ करता था, आज गुरुग्राम है। वहां पर जो है दो हज़ार दस में जब यहां कॉमनवेल्थ हो रहे थे तो अपने पिता के साथ जाती थी वहां शूटिंग रेंज में और प्रभाव वहीं से पड़ना शुरू हुआ। उसके बाद कई सारी चीजें हैं, तेजिंदर सिंह ढिल्लों का नाम उसके बाद सामने निकल कर आता है, जीतू राय की बहुत बड़ी मुरीद है, और इन सारी चीजों के बीच जब कंपटीशन शुरू होता है तो शुरुआत से ही बहुत अमेजिंग परफॉर्मेंस है। लेकिन लेटली जिस तरह का परफॉर्मेंस किया है, खासतौर पर अगर आप इस साल देखें जो दिल्ली का परफॉर्मेंस है, गोल्ड मेडल जिस तरह से आया है, वो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट, और वहीं manu bhaker ने सिल्वर जीता है। तो अब एक एक कर कर आते हैं, प्रोफाइल पर आता हूं अब इनकी, और प्रोफाइल पर अगर हम आए तो ये देखिए, बड़ी, ये तो बड़ी पुरानी तस्वीर है जिसमें बड़ी छोटी सी लग रही है ये, आ, लेकिन जो एक्टिव स्टार्ट ऑफ कॉम्पीटिंग किया वो दो हज़ार बारह में किया। आपको दिख नहीं रहा होगा क्योंकि फॉन्ट थोड़ा सा छोटा है और वेबसाइट का ये पूरा का पूरा खेल है, तो इसमें हम अपनी तरफ से कुछ मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते। लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि करंट वर्ल्ड रैंक जो है वो वन है, जो मैंने आपको पहले भी बताया। इसके अलावा चंडीगढ़ जो है वो होम टाउन है और दरअसल वहीं पर सारी की सारी चीजें शुरू हुई, क्योंकि माता भी जो है वो इनकम टैक्स चीफ थी, पिता एस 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 जो देशवाल हैं वो डायरेक्टर जनरल हैं आईटीबीपी में। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक संपन्न परिवार था और घर पर ही जो है वो शूटिंग रेंज बनवाई, क्योंकि टेन मीटर पिस्टल हो गया, ट्वेंटी फाइव मीटर पिस्टल हो गया, मिक्स्ड इवेंट हो गए, सब तरह से खेल सकती हैं। लेकिन टेन मीटर अगर आप ये पिस्टल की बात करें तो सबसे ज्यादा दमदार और धमाकेदार परफॉर्मेंस उसमें रही है।
इकोनॉमिक्स की अच्छी स्टूडेंट रही हैं। थोड़ा सा अगर इसको हम आगे ले चलें, ऊपर ले जाएं तो फिर आप देखेंगे, बस यहां पर अगर हम इसे रोक दें तो गोल्ड मेडल चार जीते, सिल्वर तीन जीते, ब्रॉन्ज एक है। इसमें मैं जैसा आपको बता रहा था कि अगर आप वर्ल्ड चैंपियनशिप देखें तो इसमें आपको गोल्ड दिखेगा और ये 2017 का साल है। 2021 में नई दिल्ली, जिसका मैंने जिक्र किया, गोल्ड यहां पर भी आपको दिखेगा और ये वर्ल्ड कप इवेंट्स है। रियो में भी 2019 में अगर आप देखेंगे तो यहां पर भी इन्होंने गोल्ड जीता है। इसके अलावा भी अगर आप वर्ल्ड कप पार्टिसिपेशंस देखें तो अगेन अच्छी परफॉर्मेंस रही है ओवरऑल। सिल्वर्स भी कुछ नाम आए, आईएसएसएफ जूनियर वर्ल्ड कप जिसका मैंने जिक्र किया कि भाई जो वर्ल्ड कप कराते हैं शूटिंग का, उनको लेकर के बहुत ज्यादा जो कॉम्पिटिटिव गेम्स इन्होंने खेले हैं उसमें गोल्ड सबसे ज्यादा है, जैसा मैंने कहा चार गोल्ड, तीन सिल्वर, एक ब्रॉन्ज। लेकिन ये जो रिसेंट फॉर्म है 2018, 2019, जहां पर इन्होंने अगर आप ओलिना, जो इनकी बचपन से फेवरेट हुआ करती थी, यूक्रेन से है, और ओलिना को देखते देखते ही इन्होंने शूटिंग में अपना इतना दिलचस्प जो है दिलचस्पी जो है वो बढ़ाई। और फिर एक दिन ऐसा आता है रियो में 2019 में जब आप उन्हीं को हरा के गोल्ड मेडल जीत जाते हैं। तो सोचिए ये कितनी अमेजिंग अचीवमेंट है कि जिसको आप बचपन से टीवी पर देखते हुए आए, जिसको आप इतना पैशनेटली फॉलो करते हुए आए, उसको आप एक वक्त पे हरा दें। और 2019 का ही गोल्ड जीतने के साथ साथ इन्होंने क्वालिफाई कर लिया था 2020 Olympics में, जो उस वक्त पे तो 2020 में ही होने थे, लेकिन किसे पता था कि पेंडेमिक आ जाएगी, तो ये निश्चित तौर पर फिर 2021 के लिए ट्रांसफर हो गया। लेकिन बहुत अमेजिंग परफॉर्मेंस, बहुत अमेजिंग गेम, और इस लड़की से बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं। yashaswini deswal जैसा नाम यश भारत के लिए लाने की जिम्मेदारी इनके ऊपर होगी। हालांकि बाकी Shooters भी हमारे सारे के सारे कमाल के हैं, लेकिन महिलाओं में जैसा मैंने कहा दो नाम अगर मैं पिक करूं शुरुआत में तो yashaswini deswal होने वाला है। जब मैं दो नामों की जिक्र करता हूं तो अब चर्चा दूसरे नाम की। अब हम बात करेंगे अगली तस्वीर की, और वो अगली तस्वीर है manu bhaker की। सीजन कैंपेनर, बहुत दमदार परफॉर्मेंसेस अगर आप वर्ल्ड इवेंट्स में देखिए, और सिर्फ इस वक्त पे क्यों, अगर आप एशियन गेम्स देखिए, कॉमनवेल्थ गेम्स देखिए, Olympics देखिए, अलग अलग इवेंट्स देखिए, आईएसएसएफ के भी, तो फिर आप देखेंगे कि इनका परफॉर्मेंस बहुत कमाल का रहा है। और इनकी शुरुआत भी कुछ वैसी ही है, संपन्न परिवार था, बहुत ज्यादा दिक्कतें नहीं थी। स्कूल में जो है वो एक शूटिंग रेंज थी जहां पर इन्होंने पहली बार वो सारी की सारी चीजें में अपनी आंखों के सामने घटित होती हुई देखी, और उसके बाद इंटरेस्ट क्रिएट हुआ। इंटरेस्ट क्रिएट हुआ तो उसके बाद फिर चीजें जो है वो आगे बढ़ती गई धीरे धीरे तरीके से। मतलब ऐसा नहीं था कि भाई एक दिन किया और फिर अगले दिन भूल गए सारी की सारी चीजें। तो manu bhaker सीजन कैंपेनर है, जैसा मैंने कहा रैंक टू है। जो वर्ल्ड कप हुआ था नई दिल्ली में, सिल्वर ये जीती थी क्योंकि यशस्विनी ने वहां पे गोल्ड जीत लिया था। इनका भी जो हम खासियत कहते हैं भाई टेन मीटर एयर पिस्टल दमदार रहता है, ट्वेंटी फाइव मीटर बहुत दमदार रहता है, मिक्स्ड में भी दमदार परफॉर्मेंस रहता है। तो अब इनकी प्रोफाइल पर अगर मैं आऊं और इनके बारे में बात करूं आप लोगों से, तो जैसा हमने कहा भाई manu bhaker इंडिया को रिप्रेजेंट करती हैं। जन्मदिन जो है वो 18 फरवरी 2002 का है। इस वक्त पे अगर आप उम्र देखें तो 19 साल है, लेकिन अगर हम इस पे थोड़ा सा ऊपर की तरफ बढ़ें और आगे हम लिस्ट की बात करें, रैंक टू है जी इस वक्त पे, करंट वर्ल्ड रैंक टू है, जैसा मैंने कहा। अलग अलग इवेंट्स है, एपी फोर्टी है, एपी एटी डब्ल्यू डी है, एसपी है, एपी एम आई एक्स है, बहुत सारे। लेकिन गोल्ड आप देखिए सत्रह, सिल्वर देखिए तीन, ब्रॉन्ज देखिए एक। थोड़ा सा और अगर हम इसे ऊपर लेकर जाएं और यहां पर अगर हम इसे रोक दें तो ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना की राजधानी है, वहां पे इनका एक गोल्ड मेडल है 2018 का। यूथ ये कंपटीशन था, यूथ ओलंपिक गेम्स, जैसा हम Olympics देखते हैं वैसा यूथ ओलंपिक भी होता है, वहां पर इनके नाम एक गोल्ड मेडल है। प्लस अगर आप वर्ल्ड कप फाइनल देखिए ट्वेंटी नाइनटीन में अमेजिंग परफॉर्मेंस है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जैसा मैंने कहा कि इनके नाम सिल्वर है क्योंकि यशस्विनी वहां पर गोल्ड जीती थी। और इसके अलावा वर्ल्ड चैंपियंस में परफॉर्मेंस देखिए, वर्ल्ड कप में परफॉर्मेंस देखिए, गोल्ड यहां पर भी आप देख सकते हैं वर्ल्ड कप में ट्वेंटी नाइनटीन, ब्रॉन्ज आप देख सकते हैं दिल्ली में यहां पर भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में उनका परफॉर्मेंस रहा है। तो कुल मिलाकर अगर आप इन दोनों की इस साझा टैली को देखें तो ढेर सारे गोल्ड है रिसेंट टाइम्स पे, ढेर सारी अच्छी परफॉर्मेंस है रिसेंट टाइम्स पे, और इसीलिए आप कह रहे हो कि भाई आ, भाई आपके पास रेसलिंग आपका हमेशा से मोस्ट डेकोरेटेड स्पोर्ट्स रहा है। अगर आप मेडल्स की बात करो, आ, आपका हॉकी बहुत अमेजिंग रहा है हिस्ट्री में, आज की बात नहीं कर रहा हूं। इसके अलावा आपकी बॉक्सिंग इस बार बड़ी कमाल की दिख रही है जो हमने एशियन चैंपियनशिप में देखा। प्लस सबसे ज्यादा उम्मीदें इस बार आपको कहीं ना कहीं इन जो आप कहते हैं Shooters से भी होगी, चाहे आप राइफल में देखिए, चाहे आप पिस्टल में देखिए, चाहे आप 25 मीटर देखिए, 50 मीटर देखिए, 10 मीटर देखिए, चाहे आप मिक्स्ड इवेंट्स देखिए। तो कुल मिलाकर इस चर्चा में इतनी ही बात कि इन दो लड़कियों से एक बार फिर बहुत ज्यादा उम्मीदें होने वाली है। जैसे पुरुषों में Abhishek Verma rank one, Saurabh Chaudhary rank two, वहां पर भी उम्र अगर आप देखें सौरभ चौधरी की तकरीबन 20 साल, अपने टीम्स में ही उन्होंने भारत का अर्जुन अवार्ड अपने नाम कर लिया था। और यहां पर भी अगर आप manu bhaker और yashaswini deswal को देखें तो अमेजिंग परफॉर्मेंस, रैंक वन और rank two holder, rank one और रैंक टू होल्डर आपके सामने, और उम्मीदें इसलिए Olympics में शूटिंग के लिहाज से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो ये था जी सेकंड एपिसोड। आप जरूर बताइए कि आप किस तरह से देखना चाहते हैं और Olympics के एपिसोड्स हमारे साथ, और इसी तरह से चीजें आगे आती रहेंगी, चाहे यूरो हो, चाहे कोपा अमेरिका हो, चाहे Olympics हो, हम बात करते रहेंगे लगातार, क्रिकेट ऑब्वियसली। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और कल भी आप लोगों से एक खास विषय में बात करते हुए जुड़ेंगे। कल रोलैंड गैरो के दो बड़े मुकाबले हैं, जिसमें एक तो आ, आपको पता ही है राफेल नडाल वर्सेस नोवाक जोकोविच। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।